Hello everyone and welcome to the BankIQ. मेरा नाम है तरुण और अब हम करेंगे inequalities का सेट नंबर सेवन। तो देखते हैं इसमें क्वेश्चंस क्या गिवन है। ओके, सो ये आपके पास एक coded inequality दी हुई है। देखिए एक काम करते हैं, डायग्राम बना लेते हैं। Greater than, less than, greater than equal to, less than equal to और इक्वल टू। फाइन। अब देखिए यहाँ पर हैश का मतलब क्या है कि A is neither smaller not equal, मतलब क्या होगा, वो ग्रेटर होगा, तो हैश आएगा यहाँ पर। उसके बाद एस्ट्रिक का मतलब क्या है कि A is neither greater nor equal, तो वो क्या होगा, स्मॉलर होगा, मतलब क्या एस्ट्रिक आएगा यहाँ पर। उसके बाद डॉलर का मतलब क्या है कि A is not greater than, अच्छा अगर वो ग्रेटर नहीं है इसका मतलब स्मॉलर देन इक्वल टू हो सकता है, मतलब यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका डॉलर। उसके बाद परसेंटेज का मतलब क्या है कि A is not smaller than, अगर वो स्मॉलर नहीं है इसका मतलब ग्रेटर देन इक्वल टू हो सकता है, तो परसेंटेज आ जाएगा यहाँ पर। उसके बाद एट द रेट किस लिए, A is neither smaller not equal, मतलब क्या एट द रेट आ जाएगा यहाँ पर। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, उसने बोला है which are the following makes this और दिस डेफिनेटली ट्रू। ठीक है, हमें ये बताना है कि इसमें से किस ऑप्शन में या तो ये आपके पास या फिर ये क्या हो डेफिनेटली ट्रू। ठीक है, इन दोनों में से कोई भी एक हो जाएगा तो आपका वो ऑप्शन सही हो जाएगा। फाइन, तो देखिए पहले मैं अगर मैं चेक करूँ तो आ, सबसे पहले बी और पी की अगर बात करें तो बी यहाँ पर है, पी यहाँ पर है, आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, मतलब क्या जो साइन गिवन होगा मैं वही साइन यूज़ करूँगा। यहाँ पर क्या गिवन है आपका, डॉलर गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। उसके बाद एट द रेट गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। परसेंटेज गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। तो देखिए बी और पी के बीच में तो कोई रिलेशन आ ही नहीं पाएगा क्योंकि अलग अलग ग्रुप के यहाँ पर आपके साइन यूज हो गए। ठीक है, एम और पी के बीच में देख लेता हूँ, एम यहाँ पर, पी यहाँ पर, वही चीज़ लेफ्ट टू राइट जाएंगे, मतलब जो साइन गिवन होगा वही साइन यूज़ करूँगा। आपके पास ये साइन गिवन है और ये साइन गिवन है, आपके पास इनमें से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, परसेंटेज की है, लेकिन यहाँ पर गिवन क्या है आपका, डॉलर गिवन है, इसलिए ये दोनों ही यहाँ पर फॉलो नहीं करेंगे, मतलब पहला वाला तो ऑप्शन आपके पास नहीं हो सकता है। सेकेंड ऑप्शन की बात करता हूँ तो बी और पी, देखिए बी से पी अगर मैं बात करूँ तो फिर से वही चीज़ है, लेफ्ट टू राइट में जा रहा हूँ, जो साइन गिवन होगा मैं वही साइन यूज़ करूँगा। क्या गिवन है आपका, एस्ट्रिक गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। उसके बाद डॉलर गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। उसके बाद एट द रेट गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। इन तीनों में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, एस्ट्रिक की है, मतलब ये होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर गिवन क्या है आपका, आ, अगर मैं यहाँ देखूँ तो परसेंटेज गिवन है, इसलिए ये वाला ऑप्शन तो आपके पास सही नहीं हो पाएगा, मतलब सॉरी ये आपके पास जो कंक्लूजन दिया हुआ है वो तो सही नहीं हो पाएगा। लेकिन मैं अगर इस कंक्लूजन की बात करूँ एम और पी की, तो देखिए क्या क्या गिवन है यहाँ पर, डॉलर गिवन है, एट द रेट गिवन है, मतलब क्या ये गिवन है और ये गिवन है, इन दोनों में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, डॉलर की है ना, तो इनके बीच में क्या होना चाहिए था, डॉलर होना चाहिए था, और यहाँ पर डॉलर ही गिवन है, इसलिए ये ऑप्शन आपके पास सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें ये वाला स्टेटमेंट आपके पास, सॉरी ये वाला कंक्लूजन आपका क्या हो रहा है, वो ट्रू फॉलो हो रहा है। ठीक है, अच्छा अब देखते हैं सी वाला गलत क्यों है। फिर से बी और बात करूँ किसकी, पी की, तो वही है, हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, क्या गिवन है, हैश गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया, परसेंटेज गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया, परसेंटेज गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। इन दोनों में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, हैश की है, मतलब क्या इनके बीच में हैश होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर गिवन क्या है, परसेंटेज गिवन है, इसलिए ये नहीं हो सकता। एम और पी की बात करता हूँ तो एम और पी के बीच में यहाँ पर क्या गिवन है, दोनों परसेंटेज गिवन है, मतलब यही साइन होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर गिवन क्या आपका डॉलर गिवन है, इसलिए ये ऑप्शन नहीं हो सकता। ठीक है, यहाँ बात कर लेते हैं बी और पी, क्या गिवन है यहाँ पर, परसेंटेज गिवन है, यहाँ टिक लगा दिया। एट द रेट गिवन है, यहाँ टिक लगा दिया। उसके बाद आ, क्या गिवन है, एस्ट्रिक गिवन है, यहाँ टिक लगा दिया। अलग अलग ग्रुप के आपके यूज़ हो रहे हैं, इसलिए क्या इनके बीच में रिलेशन नहीं आ सकता। ठीक है, फिर उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ एम और पी की, ठीक है, एम और पी के बीच में देख लिए एट द रेट यहाँ पर टिक लगा दिया, एस्ट्रिक यहाँ पर टिक लगा दिया, इनके बीच में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, इसकी होनी चाहिए थी। ठीक है, लेकिन यहाँ पर गिवन क्या है आपके पास, डॉलर गिवन है, इसलिए ये नहीं हो सकता। तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि सिर्फ सेकंड ऐसा है जिसमें आपके पास ये वाला कंक्लूजन सही हो रहा है, बाकी किसी में भी कोई भी कंक्लूजन सही नहीं हो रहा है। ठीक है, ओके सर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उसने बोला है if this is true then which of the following is definitely not true. हमें बताना है इनमें से कौन सा ऐसा होगा जो कि ट्रू नहीं होगा। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट अगर मैं बात करूँ तो पी और एस के बीच में अगर रिलेशन निकालूँ, पी यहाँ पर है, एस यहाँ पर है, आप क्या कर रहे हैं लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, मतलब जो साइन गिवन होगा वही साइन यूज़ करूँगा। और परसेंटेज गिवन है यहाँ पर टिक लगा दिया, परसेंटेज गिवन है यहाँ पर टिक लगा दिया, उसके बाद एस्ट्रिक गिवन है और यहाँ पर टिक लगा दिया। अलग अलग ग्रुप के यूज हो रहे हैं, मतलब इनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं निकलेगा। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्या ये डेफिनेटली नॉट ट्रू होगा, मतलब क्या हुआ, डेफिनेटली फॉल्स होगा क्या ये? नहीं, डेफिनेटली फॉल्स नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इस केस में पी और एस के बीच में आप कोई भी रिलेशन को फाइंड आउट नहीं कर सकते, इजंट इट? अगर मैं देखूं यहाँ पर आपके पास ये साइन गिवन है और ये साइन गिवन है, मतलब क्या कि पी और एस के बीच में ग्रेटर देन, लेस देन और इक्वल टू कुछ भी हो सकता है। तो इस वजह से हम इसको डेफिनेटली फॉल्स नहीं बोल सकते हैं। ठीक, सेकंड देखते हैं, देखिए आर और यू, आर यहाँ पर है, यू यहाँ पर है, इन दोनों के बीच में अगर मैं देखूँ तो लेफ्ट टू राइट जा रहा हूँ, मतलब जो साइन गिवन होगा मैं वही साइन यूज़ करूँगा। क्या गिवन है यहाँ पर, अ एस्ट्रिक गिवन है, यहाँ टिक लगा दिया। उसके बाद एट द रेट गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। उसके बाद डॉलर गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। इन तीनों में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो एस्ट्रिक की है ना, और एस्ट्रिक ही यहाँ पर गिवन है, तो ये तो क्या हो गया, ये तो आपके पास ट्रू हो गया ना, तो ये भी आपके पास क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको पता क्या करना है, आपको पता करना है कौन सा नॉट ट्रू है, और वो भी डेफिनेटली नॉट ट्रू मतलब फॉल्स। ठीक है, थर्ड वाला चेक करते हैं, क्यू और यू, सॉरी क्यू और एस, क्यू ये है, एस ये है, इनके बीच में अगर देखो तो परसेंटेज गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। उसके बाद एस्ट्रिक गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। फिर से वही चीज़ है, इनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं निकलेगा, इसलिए क्या हो जाएंगे, ये गलत हो जाएंगे। ठीक है, एस और यू की बात करता हूँ तो देखिए एस आपके पास ये है, फाइन, यू आपके पास ये है, एस से यू आप कैसे आएंगे, लेफ्ट टू राइट जाएंगे, मतलब जो साइन गिवन होगा मैं वही साइन यूज़ करूँगा। क्या गिवन है, एट द रेट गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। उसके बाद डॉलर गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। इन दोनों के बीच में अगर मैं देखूँ तो हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, इसकी है, मतलब कि इनके बीच में क्या रिलेशन होना चाहिए था, एस Is less than equal to या फिर एस डॉलर यू होना चाहिए था, लेकिन गिवन क्या है, इसने दिया हुआ है यहाँ पर हैश। ठीक है, अब देखिए इसको मैं बताता हूँ कि ये डेफिनेटली फॉल्स क्यों है। अगर मैं इसको डिकोड करता हूँ, मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, S is less than equal to U, मतलब क्या एस या तो लेस हो सकता है यू से, एस इक्वल हो सकता है यू से। ठीक है, लेकिन यहाँ पर उसने क्या दिया हुआ है कि एस क्या है वो ग्रेटर है यू से, तो ये तो कभी भी यहाँ पर ट्रू नहीं हो सकता है ना, तो ये क्या हो जाएगा, डेफिनेटली फॉल्स हो जाएगा, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D one is the right answer. ठीक है, आई होप आप समझ पाए होंगे इसको कि डेफिनेटली फॉल्स का मतलब क्या हुआ। ठीक है, और बस जनरली फॉल्स का मतलब क्या हुआ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए और सी के बीच में उसने रिलेशन पूछा है, ए आपके पास यहाँ है और सी आपके पास यहाँ है, तो ए से सी आप बी के थ्रू जा सकते हैं, मतलब क्या ए से बी अगर मैं जाऊँगा तो देखिए यहाँ पर क्या गिवन है, आ, आपका परसेंटेज गिवन है, मैं परसेंटेज ही यूज़ करूँगा क्योंकि मैं लेफ्ट टू राइट जा रहा हूँ, तो यहाँ पर टिक लगा दिया। उसके बाद बी से सी अगर मैं जाता हूँ तो फिर से मैं लेफ्ट टू राइट जा रहा हूँ, मतलब जो साइन गिवन होगा मैं वही साइन यूज़ करूँगा। हैश गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। इन दोनों में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, हैश की है। ठीक है, क्या होना चाहिए था, हैश होना चाहिए था, लेकिन यहाँ गिवन क्या है आपके पास एट द रेट गिवन है, इसलिए क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। सेकंड की बात करते हैं, डी और एफ के बीच में अगर मैं बात करता हूँ तो डी आपके पास यहाँ गिवन है और एफ आपके पास यहाँ गिवन है, तो डी से एफ आप कैसे आ सकते हैं, देखिए डी से सबसे पहले मैं क्या करूँ, एल जाऊँ, मतलब मैं राइट टू लेफ्ट जाऊँगा, तो जो साइन गिवन होगा मैं उसका ऑपोजिट साइन यूज़ करूँगा। क्या गिवन है, परसेंटेज गिवन है, मैं यहाँ पर टिक लगा दूंगा। ठीक है, फिर एल से मैं ओ जा सकता हूँ, एल से ओ में जब जाऊँगा तो लेफ्ट टू राइट जाऊँगा, मतलब जो साइन गिवन होगा मैं वही साइन यूज़ करूँगा। क्या गिवन है, एट द रेट गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। इन दोनों में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, और डॉलर क्यों नहीं चाहिए थी, लेकिन ये गिवन क्या है आपके पास, हैश गिवन है, इसलिए भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, neither first nor second. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर अगर मैं सी और एक्स के बीच में रिलेशन को देखता हूँ, सी आपके पास यहाँ गिवन है और एक्स आपके पास यहाँ पर गिवन है। आप यहाँ से यहाँ कैसे आ सकते हैं, आप इस लाइन में जाएंगे, ठीक है, लेफ्ट टू राइट जाएंगे। अगर मैं यहाँ देखता हूँ आपके पास देखिए ऑपोजिट साइंस यूज़ हो रहे हैं ना, मतलब क्या एक फ्लो नहीं है इनके बीच में, तो इनके बीच हम कोई तो रिलेशन को फाइंड आउट कर नहीं सकते हैं। अगर मैं सी से यू की बात करता हूँ, इन दैट केस ऑल्सो देख लीजिए, आप सी, आपको सी से पहले एस जाना पड़ेगा, ठीक है, फिर एस से आपको कहाँ जाना पड़ेगा, यू जाना पड़ेगा। मतलब अगर मैं इसको लिखता हूँ तो ये तो लिखूंगा एस से आपके पास, सॉरी सी से एस आप गए, आपने क्या रिलेशन निकाला, लेस देन, ठीक है, क्यों, अगर मैं यहाँ से यहाँ देखूँ तो देख लीजिए इनके बीच में ये साइन क्या करेगा, डोमिनेट करेगा ना। फिर एस से मैं अगर यू की बात करता हूँ तो क्या बनेगा, ये बनेगा। अब इसमें से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है आपके पास, इसी की तो है ना, ठीक है, और वो यहाँ पर गिवन है, इसलिए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक, उसके बाद देखिए यू और एस के बीच में अगर मैं रिलेशन देखूँ तो उसने कहा कि U is less than equal to S, लेकिन यहाँ पर क्या रिलेशन दिया हुआ है कि U is greater than equal to S, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, फिर एक्स और वी की अगर बात करता हूँ तो एक्स आपके पास यहाँ गिवन है और वी आपके पास यहाँ गिवन है। आप एक्स से वी कैसे आ सकते हैं, x less than equal to S, ठीक है, फिर एस लेस देन वी। तो यहाँ से अगर मैं देखता हूँ एक्स और वी के बीच में रिलेशन क्या आएगा, x is less than V, और वही यहाँ पर गिवन है इसलिए क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। तो सेकंड और फोर्थ इसमें क्या हो जाएंगे, ट्रू हो जाएंगे। ठीक है, आई होप क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन है, उसने बोला है कि what will come in place of question mark in the following, uh, such that this and this are definitely true. ठीक है, तो आपको एल लेस देन एक्स और Q greater than equal to U, ये दोनों डेफिनेटली ट्रू फॉलो कराने। ठीक है, तो अगर मैं पहले एल और एक्स के बीच में बात कर रहा हूँ, फाइन, तो देखिए इसी को देख लेते हैं, यहाँ पर आपके पास एक परसेंटेज गिवन है। ठीक है, तो अगर मैं इन केस इसको पुट करता हूँ तब उस केस में क्या होगा, एल और एक्स के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं निकल पाएगा। क्यों नहीं निकल पाएगा, क्योंकि ये साइन और देखिए ये वाला साइन आपके पास क्या है, ऑपोजिट है ना, मतलब क्या एक फ्लो तो बना नहीं पाएंगे, इसलिए क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता। इस ऑप्शन की अगर बात करता हूँ तो यहाँ से अगर मैं इसको पुट करता हूँ तो एल लेस देन एक्स ये बनेगा, सही है, लेकिन क्या आपके पास Q greater than equal to U बन पाएगा? क्यों? क्योंकि आपके पास क्यू यहाँ है और यू यहाँ पर है। अगर मैं पुट कर देता हूँ ये, तो यहाँ पर तो देखिए क्या बनेगा, Q is greater than equal to U बनेगा, तो वही यहाँ पर चाहिए था हमें। इसका मतलब क्या है कि ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया ना। अगर मैं इसको पुट करता इन that case क्या होता, देखिए आपके पास यहाँ पर अगर मैं इक्वल टू पुट कर देता, यहाँ पर भी इक्वल टू पुट कर देता, इन that case इन दोनों के बीच में आपका रिलेशन क्या था, Q is equal to U आया था, जो कि आपके पास गलत हो जाता, इसलिए ये नहीं हो सकता था। अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो क्या हो जाता आपके पास, क्यू और यू के बीच में जो रिलेशन आता वो क्या था, ग्रेटर देन का था, तो इसलिए ये भी क्या हो जाता आपके पास, गलत हो जाता। क्यों? क्योंकि आपको इसको डेफिनेटली ट्रू करवाना था ना, ठीक है, इसलिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ओनली सेकेंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन क्या है, उसने बोला है in which of the following expression will the expression ये be definitely true. Okay, so इसको आपको डेफिनेटली ट्रू प्रूव करना है। तो पी और जे के बीच में अगर रिलेशन पूछता हूँ, यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो इनके बीच में आप कोई भी रिलेशन को फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या ऑपोजिट साइन के आपके पास साइन गिवन है। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि इससे तो आपके पास आंसर आएगा नहीं, आप डेफिनेटली ट्रू फॉलो नहीं करवा सकते। अगर मैं यहाँ से यहाँ देखूँ तो यहाँ से आपके पास क्या आएगा, P is a greater than J, इसका मतलब क्या ये चीज़ ट्रू नहीं हो रही है, इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता आपके पास ऑप्शन। फिर यहाँ अगर मैं देखूँ तो पी और जे के बीच में रिलेशन क्या है कि P is less than J. ठीक है, हाँ यहाँ पर ये चीज़ क्या हो रही है, ट्रू हो रही है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। इसको चेक कर लेते हैं, अगर मैं पी और जे के बीच में बात करता हूँ तो यहाँ पर क्या बनता है कि P is greater than equal to J, तो ये भी क्या हो जाता है, रॉन्ग हो जाता है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, third one is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन उसने बोला है which of the following expression will be true if expression ये is definitely true. Okay, so हमें पता ना है कि इसमें से कौन सा आपके पास एक्सप्रेशन ट्रू होगा अगर ये आपके पास ट्रू है। ठीक है, एक्स और एन के बीच में अगर बात करता हूँ तो एक्स और एन के बीच में क्या होगा, X is greater than N होगा, मतलब क्या इसको मैं डेफिनेटली ट्रू तो नहीं बोल सकता हूँ, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। S is equals to M, S is equals to M ये भी आपके पास ट्रू नहीं हो पाएगा। S is less than N, S is less than N ये भी आपके पास ट्रू नहीं हो पाएगा, ठीक है। उसके बाद N is less than equal to S, N और ये एस के बीच में अगर मैं रिलेशन देखता हूँ तो यहाँ पर भी देखिए आपके पास रिलेशन क्या बनेगा, N is less than S, तो ये भी आपके पास क्या ट्रू नहीं हो पाएगा, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नन इज ट्रू, ठीक है। आई होप क्लियर हुआ होगा ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन क्या है, उसने बोला है what should come in place of question mark in the given expression so as to make Q is greater than R always false. Okay, so Q greater than R है, इसको फॉल्स प्रूफ करवाना है हमें, ठीक है। तो इसके लिए क्या हो सकता है, देखिए क्वेश्चन मार्क में अगर मैं देखूँ तो इक्वल टू अगर पुट करता हूँ तो यहाँ से तो Q is greater than R आ जाएगा। अच्छा, ग्रेटर देन पुट करता हूँ तो यहाँ से भी Q is greater than R आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं ग्रेटर देन इक्वल टू रखता हूँ तो in that case also greater than Q is greater than R ही आ जाएगा। फिर अगर मैं यहाँ पर रखता हूँ तो Q is less than R, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाँ ये आपके पास रॉन्ग प्रूफ हो जाएगा क्योंकि इनके बीच हम कोई भी रिलेशन को फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, fourth one is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए उसने क्या बोला कि which of the following expression will be true if the expression ये इज डेफिनेटली ट्रू। अच्छा, उसने हमसे पूछा कि इनमें से क्या क्या आपके पास एक्सप्रेशन ट्रू होगा अगर ये आपके पास ट्रू है। तो पहला देखते हैं, देखिए उसने क्या बोला कि Q is less than O। Okay, Q is less than O, यहाँ से अगर मैं देखता हूँ तो Q is greater than O आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये आपके पास ऑप्शन नहीं हो सकता। फिर X और T के बीच में अगर बात करता हूँ तो यहाँ पर देखिए इनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं निकलेगा ना, इसका मतलब क्या है कि ये भी आपके पास नहीं हो सकता। O से Q की बात करता हूँ तो यहाँ पर क्या बनेगा, O is less than Q, और वही यहाँ पर गिवन है, इसलिए क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। उसका T is equal to Q, ये आपके पास क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, C one is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन है, उसने बोला है अगर मैं x और W के बीच में रिलेशन निकालना चाहूँ तो देखिए x यहाँ पर गिवन है, W यहाँ पर गिवन है। आप x से W कैसे आ सकते हैं, आप पहले x से A जाइए, ठीक है, A से आपको R जाना पड़ेगा, फिर R से आप W जाएंगे, ठीक। तो यहाँ से मैं किस तरीके से लिखूंगा, X से A फाइन, A से R अगर मैं लिखता हूँ तो ये इस तरीके से आएगा, फिर R से अगर मैं W जाता हूँ तो यहाँ पर, यहाँ अगर मैं देखूंगा तो इन दोनों के बीच में कोई भी रिलेशन फाइंड आउट नहीं हो पाएगा ना, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपके पास यहाँ जो साइन गिवन है वो ऑपोजिट गिवन है, इसलिए ये क्या हो जाएगा आपके पास रॉन्ग हो जाएगा। फिर अगर L और W की बात करता हूँ तो L यहाँ पर है, W यहाँ पर है, ठीक है, एल से डब्ल्यू में कैसे आ सकता हूँ, फिर से वही चीज़ मेरे को करनी पड़ेगी क्या, अगर मैं देखिए आपके पास यहाँ एक्स था ना, ठीक, मुझे क्या करना पड़ेगा, greater than equal to L, बस इसको और पुट करना है। फिर यहाँ से अगर मैं डब्ल्यू जाऊँगा तो इसके बीच में भी देखिए आपके पास क्या ऑपोजिट साइन यूज हो जाएंगे ना, तो इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। फाइन, फिर से अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ तो इनके बीच में वही चीज़ है, आपके पास कोई भी रिलेशन नहीं निकलेगा, इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आपके पास सब गलत है ना, लेकिन अगर मैं सेकंड और थर्ड में देखूँ तो यहाँ पर आपके पास क्या है, सेम एलिमेंट्स है। अगर सेम एलिमेंट्स है और दोनों गलत हैं, एक बार चेक कर लीजिए यहाँ पर इधर और की कंडीशन लगेगी क्या। अगर मैं एल और डब्ल्यू के बीच में बात करता हूँ तो कोई भी हमारे पास रिलेशन गिवन नहीं है, इसका मतलब क्या है, इनके बीच में तीनों साइन हो सकते हैं, ग्रेटर देन, लेस देन और इक्वल टू, यही होना चाहिए ना। और अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ, देखिए सेकंड से क्या गिवन है, L is greater than equal to W, third से क्या गिवन है, L is less than W. यहाँ पर देख लीजिए तीनों साइन गिवन हो गए ना, इसका मतलब क्या है, इन दोनों में आपके पास इधर और की कंडीशन लग जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D one is the right answer. ठीक है, आई होप क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन है, टी से डी की अगर बात करता हूँ तो टी आपके पास यहाँ गिवन है, ओके, डी आपके पास यहाँ गिवन है, तो टी से डी में कैसे आ सकता हूँ, T is less than M और M is greater than D, इनके बीच में तो कोई भी रिलेशन नहीं निकलेगा, इसलिए फर्स्ट वाला तो रॉन्ग हो जाएगा। फिर टी से ए की बात करता हूँ तो टी से ए क्या गिवन है यहाँ पर, T is less than equal to A, तो ये भी क्या हो जाएगा आपके पास, रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, एम और क्यू की बात करता हूँ तो एम यहाँ पर गिवन है, अब देखिए क्यू और डी क्या है वो तो इक्वल ही है, मतलब मैं यहाँ पर क्यू रख सकता हूँ ना, तो यहाँ से क्या रिलेशन निकल रहा है कि Q is less than M, ठीक है, और वो यहाँ पर गिवन है, इसलिए क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ओनली थर्ड वन फॉलोज। ठीक है, सो आई होप आज जितने क्वेश्चन हमने किए वो आपको समझ में आए होंगे। Thank you so much.